अगर आप डिजाइनर Cake का ऑर्डर लेने को डर रहे हैं, समझ नहीं आ रहा है कैसे बनाऊं, बना पाऊंगी या नहीं, मेरे पास तो कुछ भी डिजाइनर सामान नहीं है, फंडान भी नहीं है, तो कैसे डिजाइनर Cake बनाऊंगी, तो अपने डर को पीछे छोड़ के ये वीडियो एंड तक देखिए। बिना कोई डिजाइनर सामान के आप भी बनाएंगे सारे डिजाइनर Cake, ये मेरी गारंटी है। Hello everyone, welcome to Spandan's cake world. आज हम आसान तरीके से Mickey mouse cake का डिज़ाइन बनाएंगे कुछ खास ट्रिक्स एंड टिप्स के साथ, और उसके साथ ये Cake का पैकिंग वीडियो में दिखाऊंगी और प्राइस भी बताऊंगी। तो आइए बनाते हैं Mickey mouse cake का डिज़ाइन। तो फ्रेंड्स, ये Cake वैनिला फ्लेवर का है। वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा इसीलिए Cake की लेयरिंग वीडियो में नहीं लाया। वन पॉइंट फाइव के जी का यानी कि डेढ़ किलो का Cake है ये। Cake क्रम कोट करके अच्छे से फ्रीजिंग किया था, उसके बाद ये फाइनल फिनिशिंग कर रही हूँ। यहाँ पे ये फोर्टीन इंच का एम डी एफ जो Cake बोर्ड लिया हूँ, और जो बिग राउंड वाला Cake है वो नाइन इंच का मोल्ड में Cake बनाया, और जो छोटू वाला दोनों Cake है वो थ्री पॉइंट फाइव इंच का मोल्ड पे बनाया। वो जो छोटू वाला Cake वो मोल्ड नहीं है फ्रेंड्स, वो टिफिन बॉक्स है, टिफिन बॉक्स में बनाया वो जो छोटू वाला Cake. ज़्यादा फिनिशिंग के लिए ऐसे सिलिकॉन ब्रश घुमा दीजिए तो आपको ज़्यादा फिनिशिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये Mickey mouse का फेस हम बनाएंगे। ये Cake ऑर्डर मुझे एक दिन पहले मिला था। ये Cake फोर्टीन नवंबर का है, यानी कि चिल्ड्रंस डे के दिन बना के दिया था। यहाँ पर जो Mickey mouse का जो फेस है वो ड्रॉ करना है ड्रॉ करना है टूथपिक से पहले ड्रॉ कर लीजिए, फिर चॉकलेट गनाश से अच्छे से लाइन करेंगे। ये ड्रॉ मैं नहीं बनाया फ्रेंड्स, मेरे से नहीं होता है ये जो कुछ भी पिक्चर बनाना। ये तो मेरे बेटा जो स्पंदन ने बनाया था। उस दिन चिल्ड्रंस डे था ना, तो वो जल्दी से स्कूल से घर आ गया था, इसीलिए Cake के ऊपर मेरे लिए ये ड्राइंग बना दिया था। मैं वो ड्राइंग के ऊपर ऊपर ऐसे चॉकलेट गनाश से फिर से ड्राइंग बनाई हूँ, वो अच्छा दिखने के लिए। जो बॉर्डर देखिए कैसे अच्छे से बाहर निकल कर आया है। और यहाँ पर ये स्किन कलर जो क्रीम बना के जो उसे सैंडल कलर भी कहते हैं। ये कलर कैसे बनाया जाता है ये आगे बताऊंगी। यहाँ पे ये नूर की सेवन नंबर वाले स्टार नोजल से ये डिजाइन कवर किया हूँ। पहले ऐसे बॉर्डर लाइन बना लीजिए, फिर अंदर की डिजाइन बनाएंगे। फ्रेंड्स, जब आप डिजाइनर Cake का ऑर्डर ले तब फर्स्ट अपने माइंड सेटअप कीजिए कि आप अच्छे से डिजाइनर Cake बना पाएंगे। दूसरा टिप्स, कितने किलो में Cake बनाना है उसका सही मेजरमेंट कीजिए। Then cake tin select कीजिए। उसके बाद Cake बोर्ड, वेट के अकॉर्डिंग कौन सा Cake बोर्ड सही होगा और कितना इंच का लेना है पहले से सिलेक्ट कर लीजिए। अगर ये सब आप सेट कर लेंगे तो फिर बिना कोई डिजाइनर सामान के आप सारे डिजाइनर Cake बना सकते हैं। ऐसे ही कुछ खास टिप्स एंड ट्रिक्स से बनाए अपना डिजाइनर Cake. कितना इंच का Cake बोर्ड, कितने साइज का जो Cake मोल्ड, जो Cake टिन, कितने किलो के लिए कितना Cake टिन और कितने इंच का Cake बोर्ड, कौन सा Cake बोर्ड लेना चाहिए आपको, एम डी एफ या फिर ड्रम बोर्ड या फिर नॉर्मल बोर्ड, इस सब के बारे में मैं दो तीन वीडियो मेरे चैनल पर शेयर किया हूँ। अगर आप लोगों को वो वीडियो देखना चाहिए, देखने की ज़रूरत है तो आप चैनल पर जाकर देख लीजिएगा। फ्रेंड्स, यहाँ पे ये ब्लू कलर का क्रीम बना के नूर की एट नंबर की स्टार नोजल से ये डिजाइन बनाया हूँ। ये कलर तो ब्लैक होना चाहिए, लेकिन मैं ये ब्लू कलर में बनाया हूँ। व्हिप्ड क्रीम में ब्लैक कलर ऐड करना यानी कि आग में खेलना जैसा होगा। क्रीम में ब्लैक कलर लाने के लिए बहुत ज़्यादा कलर ऐड करना पड़ता है और ज़्यादा कलर के कारण क्रीम कड़वा होने का चांस भी रहता है और ब्लैक कलर वाले क्रीम खाने से मुंह में भी और हाथ में भी लगता है। इसीलिए हो सके तो ब्लैक कलर क्रीम को ना करके और कोई कलर से बनाइए। अगर कस्टमर ब्लैक कलर में बनाने के लिए बोल रहे हैं तो आप कस्टमर को कन्विंस कीजिए अदर कलर करने के लिए। और ब्लैक कलर करने से जो क्रीम क्या होगा उनको समझा दीजिए। मैं ये ब्लू कलर करने से पहले कस्टमर को कॉल करके कन्विंस किया था और कस्टमर बोले कि जैसे आपको अच्छा लगे वैसा ही कलर कीजिए। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं ये ब्लू कलर की जो डिज़ाइन बनाया हूँ और ये जो स्किन कलर की मैं कैसे कलर बनाया था उसको जस्ट एक नीडल से ऑरेंज कलर लेके क्रीम में दिया था और अच्छे से मिक्स करने से ऐसा जो स्किन कलर बनता है। फिर ये जो आँख और नाक ये मैं बनाया हूँ वही चॉकलेट गनाश से, फिर वही एट नंबर की नोजल से ये Cake की बॉर्डर भी कवर किया हूँ। और जो कार्टून का जो टंग है वो टंग को न्यूट्रल जेल, रेड कलर की न्यूट्रल जेल बनाकर वो टंग बनाया हूँ। फ्रेंड्स, आपको आज का ये Cake डिज़ाइन कैसा लगा कमेंट्स कीजिए और अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और Cake रिलेटेड जो भी डाउट्स है आप लोगों की वो मेरे साथ कमेंट्स में शेयर कीजिए। ये Cake ऑर्डर मुझे एक भैया ने दिए थे, उनका शॉप भी हमारी मार्केट में है, फिर भी वो मार्केट में रहकर भी वो मुझे Cake का ऑर्डर दिए थे, इसीलिए उस भैया को मैं दिल से शुक्रिया बोलती हूँ। और यहाँ पर मैं उनके जो बेटे का नाम को प्लेस कर रही हूँ। मेरे व्यूअर्स ने, एक व्यूअर्स ने मुझे पूछा था कि जो बिना फंडांट के नेम आप कैसे Cake बोर्ड पर प्लेस करेंगे। देखिए मैं ऐसे ही प्लेस की हूँ और ये Cake मैं एट हंड्रेड रुपीज़ में सेल किया था। ये जो कवर लिया हूँ फोर्टीन इंच की कवर लेकर ये पैकिंग किया हूँ और उसके ऊपर एक Birthday टैग और एक नाइफ भी मैं हमेशा देती हूँ। तो आप भी ऐसे डिजाइनर Cake बनाइए। Thanks for watching.